हेलो दोस्तों, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों आज सुबह की पहली क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। गुड मॉर्निंग। जल्दी से सभी लोग क्लास से जुड़ जाइएगा और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं व्यक्तित्व टॉपिक को, Personality टॉपिक को। और ये जो आज की क्लास होगी आपकी सभी वन लाइनर बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट क्वेश्चंस पर आधारित होगी, जिसमें आपको डायरेक्टली एक एक करके पॉइंट दिए गए हैं। लगभग आपको पैंसठ, चौंसठ, पैंसठ पॉइंट इस क्लास में कराए जाएंगे, जिसमें कि आपका पूरा व्यक्तित्व टॉपिक जो है ये इतना ही है, इतना ही आपको पढ़ना है। हम आपको जितने तरीके से हो सकता है अलग-अलग तरह के नोट्स तैयार करवा करके अलग-अलग तरीके से पढ़ाते हैं और डेली आपके लिए दो क्लासेज या तीन क्लासेज लेकर आते हैं, जिससे कि आपकी teacher, TET, CTET, super TET, शिक्षक भर्ती सभी की पूरी तैयारी कराई जा रही है। तो अगर आपको शिक्षक बनना है तो ऐसे ही तैयारी करते रहिए अपनी पूरी अच्छे से और एक-एक चीज़ को समझते ज़रूर रहिएगा। पुरानी कुछ क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से उन क्लासेस को देखिएगा और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं व्यक्तित्व टॉपिक को। पहले पॉइंट से पढ़ना शुरू करते हैं। क्या दिया गया? व्यक्तित्व मूल्यांकन की साधारण विधि है। व्यक्तित्व मूल्यांकन यानी कि व्यक्तित्व का मूल्यांकन करने की जो सबसे साधारण विधि है वो कौन सी है? तो यह है दोस्तों प्रश्नावली विधि। प्रश्नावली विधि का हम लोग है कि क्वेश्चन आंसर के माध्यम से व्यक्ति के, बालक के व्यक्तित्व को निखारना, उसके व्यक्तित्व का मूल्यांकन करना कि ये किस प्रकार के व्यक्तित्व के अंतर्गत आता है। दूसरा, व्यक्तित्व मूल्यांकन की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है? तो दोस्तों ये केस स्टडी या केस अध्ययन विधि के नाम से जानी जाती है। व्यक्तित्व मूल्यांकन की सबसे अच्छी विधि और सबसे अच्छा क्वेश्चन भी यही है कि सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है, केस स्टडी विधि। अगला क्वेश्चन है, अचेतन का सिद्धांत किसने दिया था? अचेतना का सिद्धांत किसने दिया था? ये एडलर ने दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करते चलिएगा। सभी पॉइंट आपको साथ में ही याद करने हैं, इतना ध्यान रखिएगा। तो ये एडलर ने दिया था। अगला, लिबिडो की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था? तो दोस्तों ये सिगमंड फ्रायड ने दिया था अपने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के अंतर्गत इन्होंने बताया था, लिबिडो की परिभाषा दी थी, जिसके बारे में अभी हम लोग जब सिद्धांत को पढ़ेंगे, पूरा क्लियर करेंगे, तब आपको ये सभी पॉइंट क्लियर करवा देंगे। ठीक है, लिबिडो किसने बताया था? सिगमंड फ्रायड ने। एक अच्छे परीक्षण की विशेषताएं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया, फिर भी कुछ लोग गलत कर देते हैं। विश्वसनीयता, वैधता और मानक। स्टैंडर्ड होना चाहिए, विश्वसनीय होना चाहिए और वैलिड, वैलिड होना चाहिए, वैध होना चाहिए। ये एक अच्छे परीक्षण की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं होती हैं। अगला, व्यापारी खिलाड़ी, राजनैतिक नेता, अभिनेता व्यक्तिगत प्रारूप के होते हैं। यानी कि ये सभी जो आपको सामने नाम लिखे गए हैं ये किस प्रकार के व्यक्तित्व के अंतर्गत आते हैं, किस प्रकार का व्यक्तित्व इनका होता है। तो दोस्तों ये सभी बहिर्मुखी व्यक्तित्व के होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि ये अपने विचारों को, अपनी बातों को व्यक्त करते हैं, दूसरों के साथ शेयर करते हैं अपने इमोशंस को। तो ये सभी कैसे हो गए? बहिर्मुखी। जितने भी लोग होते हैं अपनी बातों को व्यक्त करते हैं, अपने इमोशंस को व्यक्त करते हैं, वे सभी बहिर्मुखी व्यक्तित्व के अंतर्गत आते हैं।
अगला पॉइंट है फ्राइड के अनुसार बालक का माता-पिता से प्रमुख संबंध है। कैसा संबंध है? तो ये तादात्म्य संबंध होता है। बालक का अपने माता-पिता के साथ तादात्म्य संबंध होता है, सिगमंड फ्रायड ने बताया था, याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे दोस्तों, ये आपको एक चार्ट दिया गया और इस चार्ट से आपका 100% नोट कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, एक क्वेश्चन पक्का हो जाएगा 100%, कोई भी काट नहीं सकता यहाँ से, निश्चित आपका परीक्षण। और उनके प्रतिपादक याद कर लीजिएगा, यूपी टेट में हर बार आता है। तो टीएटी परीक्षण व्यक्तित्व मापन का एक परीक्षण होता है, टीएटी परीक्षण जो वयस्कों के लिए प्रयोग में लाया जाता है, इसका प्रतिपादन किया था मार्गन व मरे ने। मार्गन व मुरे, मरे ने टीएटी परीक्षण दिया था। रोरसा स्याही धब्बा, रोरसा ने दिया था स्याही धब्बा और इनका नाम है हरमन रोरसा। परीक्षण का इनके नाम है रोरसा स्याही धब्बा परीक्षण। अगला आता है सीएटी परीक्षण, बच्चों के लिए लाए थे लियोपोल्ड बैलक, ब्लैक दिया होगा कहीं कहीं बैलक दिया हुआ है, क्या नाम है? लियोपोल्ड बैलक इनका नाम है और इन्होंने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था सीएटी परीक्षण का, चाइल्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। आगे बढ़ते हैं तो अगला आता है शब्द सहचर्य विधि। ये गाल्टन ने दी थी, इन्होंने 75 शब्द बताए थे। इसका युंग ने दी दूसरी, जिन्होंने 100 शब्द बताए। तो दोनों आपको याद रखना है, गाल्टन और युंग ने शब्द सहचर्य विधि बताई थी अपने अपने आधारों पर। एक ने 75 शब्द के माध्यम से, एक ने 100 शब्दों के माध्यम से शब्द सहचर्य विधि का वर्णन किया था। अगला आता है दोस्तों क्रॉस आउट विधि। क्रॉस आउट विधि किसने दी थी? ये दी थी प्रेसी ने। याद कर लीजिए, प्रेसी ने कौन सी विधि दी थी? क्रॉस आउट विधि। अगला है अंतर्मुखी एवं बहिर्मुखी परीक्षण या परीक्षा, ये किसने दिया था? लेयर्ड, मेस्टॉन और हीड्रडर ने। ये अंतर्मुखी बहिर्मुखी परीक्षा जो है ये इन लोगों ने दी थी। अगला मोजेक परीक्षण, प्रतिपादक है इनके, याद रखिएगा क्या पूछा गया है। अगला मोजेक परीक्षण, ये मार्गरेट लेविनफील्ड ने दिया था। मार्गरेट लेविनफील्ड ने मोजेक परीक्षण दिया था। पॉइंट जरूर याद करते रहिएगा। अगला दोस्तों क्वेश्चन देखिए आपके सामने, टीएटी की रचना किसने की? अभी हमने आपको ऊपर बताया था टीएटी की रचना किसने की दोस्तों? मॉर्गन व मरे ने। आत्म प्राप्ति के सिद्धांत का संबंध किससे है? तो ये मैस्लो से है। मैस्लो ने आवश्यकता पदानुक्रम सिद्धांत दिया था, इसी के अंतर्गत इन्होंने सबसे ऊपर जो एक स्थिति बताई थी उसमें इन्होंने आत्मसिद्धि की या आत्म प्राप्ति की स्थिति बताई थी, वही संबंध है किससे? मैस्लो के सिद्धांत से संबंधित है। अगला था आवश्यकता सिद्धांत किसने दिया था? तो अब्राहम मैस्लो ने आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत दिया था और इन्होंने प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा पूर्ण की जाने वाली आवश्यकताओं का पूरा वर्णन किया था। अगला टीएटी परीक्षण में कितने कार्ड बताए गए थे? तो इसमें 31 कार्ड बताए गए थे टीएटी परीक्षण में, जो कि वयस्कों के लिए होता है। याद करते रहिएगा, थीमेटिक एप्टीट्यूड टेस्ट इसका नाम होता है।
अगला रोर्सा मार्स परीक्षण कितने कार्डों का प्रयोग होता है, यानी कि रोर्सा स्याही धब्बा या रोर्सा मार्स परीक्षण जो था इसमें कितने कार्ड प्रयोग किए जाते हैं, तो इसमें कुल कार्ड जो प्रयोग किए जाते हैं उनकी संख्या दस है। याद कर लीजिएगा दोस्तों, दस कार्ड प्रयोग में लाए जाते हैं। अगला हरमन रोर्सा कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे, तो ये स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे, रट लीजिएगा। तो दोस्तों इसका आंसर हो गया स्विट्जरलैंड, यानी कि हरमन रोर्सा कहाँ के निवासी थे, ये स्विट्जरलैंड के साइकोलॉजिस्ट थे, मनोवैज्ञानिक थे। मांग सिद्धांत के प्रवर्तक मैस्लो थे। मैस्लो ने आवश्यकता का सिद्धांत दिया था, उसी का दूसरा नाम है मांग का सिद्धांत। क्या नाम है? मांग का सिद्धांत, ये भी अब्राहम मैस्लो ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, सील गुण के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, तो ये ऑलपोर्ट हैं। ऑलपोर्ट नाम याद रखिएगा, सील गुण का सिद्धांत ऑलपोर्ट ने दिया था। शरीर रचना सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है, तो ये सेल्डन ने दिया था। ये इन्होंने विभिन्न प्रकार से शरीर रचना के आधार पर व्यक्तित्व को विभाजित किया था। वो अभी हम लोग आगे इसी क्लास में कवर कर लेंगे कि किसने किस प्रकार के व्यक्तित्व को विभाजित किया था, कौन-कौन से उसके प्रकार बताए थे। साथ में ही याद करिएगा तो आपको जल्दी से कम से कम समय में सभी पॉइंट याद होते रहेंगे। आगे अगला दिया शरीर रचना का सिद्धांत हो गया, सेल्डन ने दिया था, नाम याद रखिएगा। इदम अहम पराहम का संबंध किससे है, तो ये मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत से, जो कि सिगमंड फ्रायड ने दिया था। इदम अहम पराहम ये तीनों जो हैं उसी से संबंधित हैं। टीएटी परीक्षण कितने घंटे का है, टीएटी परीक्षण जो है कितने घंटे का है, तो दोस्तों ये दो घंटे का होता है टीएटी परीक्षण, याद कर लीजिएगा। अगला अचेतन तत्व पर अत्यधिक जोर दिया, अचेतन पर किसने अत्यधिक जोर दिया, सिगमंड फ्रायड ने अचेतन, चेतन और अर्धचेतन, इदम अहम पराहम, इट्स ईगो सुपर ईगो, ये तीन चीज़ें बताई थी, तीनों के अलग-अलग रूप हैं। फिर से बता दे रहे हैं, याद कर लीजिएगा। अचेतन हो गया एक, दूसरा चेतन हो गया, तीसरा होता है अर्धचेतन, ये तीन हो गए। फिर इसके बाद ऊपर अभी आया था अहम पराहम, अहम इदम, इदम अहम पराहम, ये भी सिगमंड फ्रायड ने बताए थे। और इट्स ईगो सुपर ईगो, तीनों एक ही चीज़ें हैं, नाम अलग-अलग दिए गए, याद कर लीजिएगा। आप देखिए फिर से आ गया अहम का संबंध किससे है, तो ये अहम का संबंध यथार्थ जगत से है, इदम का संबंध पार्श्विक जगत से है, और पराहम का संबंध संस्कार व नैतिकता से है। तीनों याद कर लीजिएगा, अहम इदम और पराहम। अहम हो गया यथार्थ जगत से, इदम हो गया पार्श्विक जगत से, और पराहम हो गया संस्कार व नैतिकता से। टीएटी परीक्षण की खोज कहाँ की गई थी, तो ये अमेरिका में, यूएसए में टीएटी परीक्षण की खोज की गई थी। याद कर लीजिएगा, टीएटी परीक्षण कहाँ हुई थी, अमेरिका में इसकी खोज हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, स्याही धब्बा परीक्षण में कौन-कौन से रंग का प्रयोग किया जाता है? जो स्याही धब्बा परीक्षण है इसमें कौन-कौन से रंग का प्रयोग किया जाता है? लाल रंग है एक, दूसरा काला है, तीसरा सफ़ेद है। इन तीन रंग का प्रयोग किया जाता है किसमें? हरमन रोर्सा स्याही धब्बा परीक्षण में। व्यक्तित्व को युवान, यूनानी भाषा में किस शब्द से जाना जाता है? यूनानी कह सकते हैं, लैटिन भाषा में कह सकते हैं। तो व्यक्तित्व का नाम है परसोना। इंग्लिश में शब्द है Personality, आपने सुना होगा Personality.
इसी से मिलकर बना है, पर्स, परसोना से मिलकर ही Personality शब्द बना है और परसोना शब्द का अर्थ होता है मुखौटा। याद करते रहिएगा, याद अच्छे से उम्मीद करते हैं आपको प्रत्येक चीज़ बिल्कुल क्लियर हो रही होगी। और अगर क्लियर हो रही हो तो कल आपको सुबह क्लास दी थी बाल विकास की, जिसमें पचपन बाल विकास के बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसे ही वन लाइनर क्वेश्चन थे। आज ये आपके चैप्टर के आधार पर हैं, तो व्यक्तित्व चैप्टर है, पूरी व्याख्या बिना कोई चीज़ निश्चिंत होकर बिना व्याख्या के कम से कम शब्दों में आपको सब कुछ क्लियर कराए दे रहे हैं। तो ये परसोना हो गया। अगला है प्रक्षेपण विधियों, विधियां मापन करती हैं। प्रक्षेपण विधि किसके लिए प्रयोग में लाई जाती है? व्यक्तित्व मापन के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। व्यक्तित्व मापन में प्रयोग की जाने वाली विधियां कौन सी हैं? प्रक्षेपण विधियां याद कर लीजिएगा। अगला रोरसा बुद्धि परीक्षण निर्मित हुआ है, तो रोरसा बुद्धि परीक्षण जो ये उन्नीस सौ इक्कीस में हरमन रोरसा ने निर्मित किया था। अगला व्यक्तिगत समस्त शारीरिक जन्मजात और अर्जित वृत्तियों का योग है। व्यक्तित्व है यहाँ पर, व्यक्तिगत नहीं दोस्तों, व्यक्तित्व जो है समस्त शारीरिक जन्मजात व अर्जित वृत्तियों यानी कि जो गुण होते हैं उनका योग है। ये मार्टन का कथन है और साथ ही साथ व्यक्तित्व की परिभाषा भी आपको पता लग गई। अगला बालक के व्यक्तित्व के विकास का आरंभ होता है, कहाँ से होता है? तो बालक के व्यक्तित्व जन्म के बाद से शैशवावस्था से बालक के व्यक्तित्व का विकास प्रारंभ हो जाता है। ये सभी जगह व्यक्तिगत जहां आपको दिख जाए समझ लीजिए व्यक्तित्व लिखा है, थोड़ा करेक्शन करना है तो कर सकते हैं आप लोग। इसके अलावा दोस्तों शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, इन तीनों पर आधारित आपको बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट तीनों से संबंधित लगभग एक सौ साठ पॉइंट कवर करा दिए थे, जिसमें आपका पूरा शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था टॉपिक कवर हो गया था। तो अगर आपने ना देखा हो तो उन क्लास में जाकर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए, जरूर देख लीजिएगा। अगला पॉइंट है भारतीय आयुर्वेद शास्त्र के अनुसार व्यक्तित्व को कितने भागों में बांटा गया है? तो कफ प्रधान, पित्त प्रधान, कफ है यहाँ पर, वात, पित्त और कफ, आपने नाम सुने होंगे, वात, पित्त और कफ, ये तीनों भारतीय आयुर्वेद शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के, व्यक्ति इन तीनों के आधार पर होता है। अगला है रॉबर्ट किस प्रकार के मनोवैज्ञानिक थे? तो ये मनोविश्लेषणवादी मनोवैज्ञानिक थे। रॉबर्ट, रॉबर्ट जो थे ये मनोविश्लेषणवादी मनोवैज्ञानिक थे। अगला है व्यवहार ही व्यक्तित्व है, यानी कि प्रत्येक वह चीज़ जो हमारे व्यवहार से संबंधित है, जिससे हमारा व्यवहार प्रभावित होता है, वो प्रत्येक चीज़ व्यक्तित्व के अंतर्गत आती है, व्यक्तित्व कहलाती है। ये कथन किसका है? वॉटसन का कथन है। अगला व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र विशेषता है, ये वुडवर्थ का कथन है। क्या है बताया इन्होंने? व्यक्तित्व जो है व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र विशेषता है, वुडवर्थ का कथन है, याद कर लीजिएगा। अगला प्राचीन भारतीय मान्यता के अनुसार कपिल मुनि के सांख्य दर्शन के तीन गुणों का उल्लेख कीजिए।
भारतीय मान्यता के अनुसार कपिल मुनि ने जो तीन सांख्य दर्शन के अनुसार तीन प्रमुख गुण बताए थे, कौन-कौन से? सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। सत, रज, तम, ये तीन गुण हैं जो कि इसके अंतर्गत बताए गए थे, याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। व्यक्तित्व का विकास व्यक्ति में उपस्थित अभिप्रेरकों के द्वारा होता है। व्यक्तित्व का विकास कैसे होता है? व्यक्ति में जो अभिप्रेरक उपस्थित होते हैं उनके द्वारा होता है। ये किसने बताया था? अब्राहम मैस्लो ने बताया था। ये पॉइंट याद कर लीजिएगा। व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो एक तो आपका आनुवांशिक कारक हो गए, जिन्हें जैविक कारक भी कहा जाता है। दूसरे वातावरण या फिर पर्यावरण संबंधी कारक। ये सभी कारक जो हैं ये व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, चाहे वो आनुवांशिकता हो या फिर वातावरण हो, ये दोनों चीज़ें ही इससे संबंधित हैं। अगला, व्यक्तित्व की संरचना में इदम, अहम या पराहम, तीन तत्वों का अत्यन्हम भी इसका नाम है, पराहम को कहते हैं। तीनों का विशेष महत्व है, सिगमंड फ्रायड ने बताया था। इदम जो है वो सुखवादी सिद्धांत और भौतिक सुख पर आधारित होता है, यानी कि जो व्यक्ति इदम पर ज़्यादा अपने व्यक्तित्व को रखता है तो वो कैसा भौतिक सुखों को प्राप्त करने वाला सुखवादी सिद्धांत पर आधारित होता है। अहम वाला व्यक्ति जो होता है वो आ जाता है वास्तविकता के आधार पर भौतिक जगत और यथार्थता की ओर जीने लगता है, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं जीवन में जो यथार्थ चीज़ें हैं उनके बारे में अध्ययन करने में, वास्तविकता को जानने में लग जाता है। तीसरा है पराहम, ये संस्कार और आदर्शों से संबंधित है कि बालक के संस्कारों को व्यक्त करता है, वो पराहम या अत्यहम कहलाता है। अगला अहम शक्ति, सामाजिकता, हठवादिता इत्यादि क्या है? तो दोस्तों ये सभी सील गुण के अंतर्गत आते हैं। ऑलपोर्ट ने सील गुण के बारे में बताया था, तो अहम शक्ति हो गया, सामाजिकता हो गया, हठवादिता हो गया, ये सभी आपके सील गुण से संबंधित हैं, याद कर लीजिएगा। अगला पॉइंट है एकांत प्रिय संकोची, आदर्शवादी एवं आत्मगत दृष्टिकोण वाले व्यक्ति युंग के व्यक्तिगत वर्गीकरण के किस वर्ग में आते हैं? तो दोस्तों युंग ने व्यक्तित्व का वर्गी वर्गीकरण किया था, किसमें किया था? अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। ये तीन कहीं कहीं आपको सिर्फ अंतर्मुखी बहिर्मुखी मिलेंगे, ये याद कर लीजिएगा। तो ये किसने बताया था? युंग ने व्यक्तित्व को अलग-अलग भागों में बांटा था, उन्होंने ही इसके बारे में बताया था। तो इन्होंने बताया था जो बालक एकांत प्रिय, एकांत में रहने वाले होते हैं, संकोची होते हैं, यानी कि अपने मन की बातों को व्यक्त नहीं कर पाते हैं, आदर्शवादी होते हैं और आत्मगत दृष्टिकोण वाले होते हैं, यानी कि सिर्फ स्वयं के आधार पर चलने वाले होते हैं, वे सभी अंतर्मुखी व्यक्तित्व के अंतर्गत आते हैं। अगला, स्याही धब्बा परीक्षण मूलतः किसके द्वारा निर्मित किया गया? तो ये हरमन रोर्शा ने दिया था। स्याही धब्बा परीक्षण सबको याद होगा। अगला है, एक विद्यार्थी व्यवहार कुशल है, संकोच रहित है, यथार्थवादी है तथा सामाजिक क्रियाकलापों में पर्याप्त भाग लेता है, उसे युग उसे युंग ने किस व्यक्तित्व वर्ग में रखा है? जल्दी से युंग लिखा है, युंग के अनुसार बताना है। फिर से क्या लिखा देखिए, पढ़िए। व्यवहार कुशल है, संकोच रहित है, ऊपर संकोची दिया था, इसमें संकोच नहीं है, यथार्थवादी है और सामाजिकता से जुड़कर सामाजिक क्रियाकलापों में मुख्य रूप से पर्याप्त रूप से भाग लेता है, तो वो कहलाता है बहिर्मुखी व्यक्तित्व के अंतर्गत। अंतर्मुखी ये क्लियर हो गया, बहिर्मुखी ये क्लियर हो गया। अब जिस व्यक्ति में दोनों चीज़ें पाई जाती हैं, दोनों प्रकार के गुण पाए जाते हैं, वो उभयमुखी के अंतर्गत आ जाते हैं। और ये युंग का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग अभी तक पाँच से छः बार तो पूछा ही जा चुका है। अगला पॉइंट है, सेल्डन ने एंडोमार्फिक वर्गीकरण के किस में कैसे व्यक्ति सम्मिलित किए थे। सेल्डन ने जो व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था तो उन्होंने अलग-अलग प्रकार से किया था, शरीर रचना के आधार पर किया था। तो एंडोमार्फिक वर्गीकरण में जो आए थे वो मोटे, कोमल और गोल शरीर वाले आराम पसंद लोग जो थे वो एंडोमार्फिक वर्गीकरण के अंतर्गत आए थे, जो कि सेल्डन ने दिया था। अगले आगे दोस्तों क्रेस्मर ने, क्रेस्मर ने भी इसी का वर्ग वर्गीकरण किया है, अच्छे से याद करते रहिएगा। एक अलग से क्लास आप लोगों की पहले भी आ चुकी है, टीईटी स्पेशल क्लास, जो ऑल चैप्टर्स की क्लास है, उसमें मैंने आपको लगभग 16 चैप्टर के आसपास पूरा व्यक्तित्व टॉपिक, उसके कौन-कौन से प्रकार किस मनोवैज्ञानिक ने बताए हैं और किसके अंतर्गत किस प्रकार के बालक आते हैं, ये सभी चीज़ें उसमें हमने क्लियर कर दी थी। तो अगर आपने वो क्लास ना देखी हो तो ज़रूर देखिएगा, अच्छे से तैयारी करिएगा। इसके साथ ही साथ आपको बताना चाहेंगे कि कुछ नीचे प्लेलिस्ट दी हुई है, वहाँ पर जाकर आप पुरानी क्लासेस को देखते रहिएगा। और अब आपको एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों आज का आपका जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में पूछा भी जा चुका है। तो ये आपको बताना है कि एरिक्सन ने कौन सा सिद्धांत दिया था, एरिक्सन ने कौन सा सिद्धांत दिया था। इसका आंसर आप लोगों को अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में देना, जिनको नहीं याद है वो देखकर तैयार करते रहिएगा, आपको सभी के आंसर नीचे मिल जाएंगे। अगला क्रेचमर, इन्होंने भी वर्गीकरण किया, शरीर शारीरिक रचना के आधार पर व्यक्तित्व को एस्थेनिक्स, एथलेटिक्स, डिस्प्लास्टिक और खाली स्थान के रूप में बांटा है। तो इसमें आपको क्या भरना है, कौन सा प्रकार है। एस्थेनिक्स हो गया, हिंदी में इनके नाम हम आपको नेक्स्ट क्लास में बता देंगे, एथलेटिक्स, डिस्प्लास्टिक और पाई पाइकनिक और बताया था। ये चार प्रकार बताए थे क्रेस्मर ने, शारीरिक रचना के आधार पर ही इन्होंने बताया था, सेल्डन ने भी और इन्होंने भी। अगला क्वेश्चन है, मजबूत मांसपेशियां एवं हड्डियों वाले सक्रिय परिश्रमी और साहसी व्यक्ति सेल्डन के किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? तो ये दोस्तों एक्टोमार्फिक के अंतर्गत आते हैं। ऊपर एंडो आया था, ये एक्टोमार्फिक हैं, जिनकी मांसपेशियां मजबूत होती हैं, हड्डियां मजबूत होती हैं, सक्रिय होते हैं, परिश्रमी होते हैं और साहसी व्यक्ति जो होते हैं वो एक्टोमॉर्फिक के अंतर्गत आते हैं, याद कर लीजिएगा। अंतिम पॉइंट बचा हुआ स्प्रेंगलर या स्प्रेंजर, कुछ भी आपको मिल जाए, ये एक ही है।
इन्होंने भी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया। किस आधार पर किया, जल्दी से देखिए। इन्होंने मूल्यों के आधार पर, स्प्रिंजर ने मूल्यों के आधार पर व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था, याद कर लीजिएगा। बहुत अच्छे से सभी टॉपिक क्लियर किए दे रहे हैं, बस आपको करना क्या है, अच्छे से पूरे टॉपिक याद करते रहना है, कोई गलती ना करना, अच्छे से समझते रहना। उसके बाद भी अगर कोई डाउट बचता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आप लोगों को इस प्रकार के सभी नोट्स चाहिए हों तो मेरा नंबर है इक्यानवे चालीस उनतीस डबल जीरो बावन, इस नंबर पर आप लोग संपर्क कर सकते हैं। वहां आपको पूरी प्रोसेस बता दी जाएगी। उसके बाद आप सी टेट, यूपी टेट व अन्य राज्यों के टेट एग्जाम से संबंधित कंप्लीट नोट्स कम से कम फीस में आपको सभी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। अब अगर आपको आज की क्लास पसंद आई हो तो उसे लाइक करना मत भूलें, लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक संख्या में शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। फिर से मिलते हैं शाम की लाइव क्लास में। थैंक यू दोस्तों।